आज हम gehun ke aate से बहुत टेस्टी, क्रिस्पी, मसालेदार mathri बनाएंगे। बहुत कम सामान से बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है और ये mathri आप एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। आप इसे शाम की चाय के साथ खाइए, आपको भी ये mathri ज़रूर पसंद आएगी। Hello everyone, neelam's kitchen food में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो चलिए ये मसालेदार mathri बनाना स्टार्ट करते हैं। mathri बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ी सी थाली ली है। इसमें हम डालेंगे एक कप गेहूं का आटा, साथ ही हम इसमें वन थर्ड कप सूजी डालेंगे। इससे हमारी mathri क्रिस्पी बनेगी। एक छोटा चम्मच डालेंगे जीरा, एक छोटा चम्मच अजवाइन डालेंगे। अजवाइन को इस तरह से क्रश करके डालेंगे। दो छोटा चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे। तिल डालने से mathri में बहुत बढ़िया क्रंच आएगा। आधा छोटा चम्मच डालेंगे काली मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स यानी कि कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। और इसमें बढ़िया सा चटपटा स्वाद लाने के लिए हम इसमें एक छोटा चम्मच चाट मसाला डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, इससे mathri में बहुत बढ़िया कलर आएगा। दो छोटा चम्मच भुनी हुई और क्रश की हुई कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी को मैंने तवे में डालकर हल्का सा रोस्ट कर लिया था। अब हम इसमें एक कटोरी बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। तो इसे हमने अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें मोयन लगाएंगे। मैं रिफाइंड तेल से मोयन लगा रही हूँ, आप चाहें तो देसी घी से मोयन लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक छोटी कटोरी यानी कि पाँच छोटा चम्मच तेल डाल दिया है। हम इसे इस तरह से क्रम्बल करके मिक्स करेंगे तो ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और जब इसमें इस तरह से लड्डू जैसा बनने लगे तो समझ लेना कि इसमें एकदम परफेक्ट मोयन लगा है। और हमने इसमें एक बार में जितना तेल डाला था उतने में एकदम परफेक्ट मोयन लग गया है। ये देखिए, एक कटोरी में इतना तेल बच गया है। अब मैंने यहाँ पर दो उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को हम इस तरह से पतले वाले ग्रेटर से ग्रेट करके डालेंगे। आप चाहें तो इसमें आलू को मैश करके भी डाल सकते हैं, पर ध्यान रहे कि आलू के इसमें बड़े टुकड़े नहीं रहना चाहिए। अगर इसमें आलू के बड़े टुकड़े रह जाएंगे तो हमारी mathri बहुत ज़्यादा ऑयली बनेगी। तो हमने दोनों आलू को ग्रेट कर लिया है। इसे गूंथने के लिए हम पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। आलू के मॉइस्चर से ही ये आटा अच्छे से गुथ जाता है। हमें इसका सख्त डो लगाकर तैयार कर लेना है।
और अगर आपको लगे कि आटा ज़्यादा भुरभुरा है, अच्छे से बाइंड नहीं हो रहा है, तो आप पानी के हल्के से छींटे लगा सकते हैं। आटे को इस तरह से मसलते हुए गूंथिएगा तो ये आटा बहुत अच्छे से गुथ जाएगा, क्योंकि हमने इसमें बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। तो इस तरह से आटे को मसलते हुए गूँथेंगे ना तो ये आटा हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगा। तो ये हमारा डो रेडी हो गया है। अब हम इसे कवर करके तकरीबन 20 मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये डो अच्छे से सेट हो जाए। 20 मिनट हो चुके हैं और आटे को हम एक बार अच्छे से गूँथ लेंगे। और इसे गूँथने के बाद इस तरह से हम बड़ी सी लोई बना लेंगे। पहले हम इसे मसलते हुए हल्का सा सॉफ्ट करेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से बड़ी सी लोई बना लेना है। अब हमें करना क्या है कि इसकी बड़ी सी और मोटी पूड़ी बना लेना है। अगर आपको इसकी पतली mathri बनाना है तो आप इसे पतला बेल लीजिए। मैं हल्की सी मोटी mathri बना रही हूँ तो मैं इसे हल्का सा मोटा बेलूँगी। ये देखिए, इसे इस तरह से मोटा बेल लेना है। अब हम क्या करेंगे, चाकू की हेल्प से इसको इस तरह से पीसेस में कट करेंगे। पहले हम इसका जो किनारे का पार्ट है इसे निकाल देंगे और इस तरह से एक एक इंच की दूरी पर कट लगाएंगे। mathri को आप अपने हिसाब से पतला, मोटा, गोल, चौकोर किसी भी शेप में काट सकते हैं। और एक साइड से काटने के बाद दूसरी साइड से भी हम इसी तरह से कट लगाएंगे। किनारे का जो पार्ट है इसे हम निकाल देंगे। मैं इसके थोड़े से लंबे पीस काट रही हूँ। मैं आपको एक पीस निकाल कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए, इस तरह से mathri को काट लेना है और आप देख लीजिए, इस तरह से mathri को मोटा रखना है। अब हम सारी mathri को एक प्लेट में रख लेते हैं। ये mathri बहुत मज़ेदार और बहुत टेस्टी बनने वाली हैं। अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो इन्हें फ्राई करने के लिए मैंने तेल पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल अच्छा मीडियम गर्म हो गया है। अब हम ये mathri तेल में डाल देते हैं। एक बार में जितनी mathri आसानी से आ जाए उतनी mathri हम तेल में डाल देंगे। अभी मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम रखा है और मठरियों को तेल में डालने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम करते हुए इनमें अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। एक बैच को फ्राई करने में तकरीबन सात से आठ मिनट का समय लग जाता है। अगर आप इन्हें हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ये ऊपर से तो जल्दी गोल्डन ब्राउन हो जाएंगी पर अंदर से कच्ची रह जाएंगी। तो आपको इन्हें लो टू मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि इनमें बहुत बढ़िया गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है और इन्हें मैंने तकरीबन आठ मिनट फ्राई कर लिया है। ये अंदर तक अच्छे से सिक गई हैं।
तो अब हम क्या करेंगे, इन्हें तेल से निकाल लेंगे। इनका कलर देखकर ही लग रहा है कि ये बहुत क्रिस्पी बनकर तैयार हुई हैं। ये देखने में भी बहुत बढ़िया लग रही हैं और इनमें बहुत बढ़िया गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। इससे ज़्यादा हमें इन्हें नहीं सेकना है। अब हम इन्हें तेल से निकाल लेते हैं। थोड़ी देर हम इनको ऐसे ही रखेंगे ताकि इनमें जो भी एक्स्ट्रा तेल होगा वो निकल जाएगा। इसके बाद हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरीके से हम सारी मठरियों को फ्राई कर लेंगे। बस ध्यान रहे इन्हें धीमी आंच पर ही फ्राई करना है। तो ये हमारा सेकेंड बैच भी फ्राई हो गया है। इन्हें आप किसी भी त्यौहार पर बनाइए और सबसे अच्छी बात यह है कि आप इन्हें ज़्यादा दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। मैं आपको एक mathri तोड़ कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितनी क्रिस्पी बनी है। दोस्तों, अभी दिवाली आ रही है तो आप इन्हें दिवाली पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इन्हें ब्रेकफास्ट में या फिर शाम की चाय के साथ खाइए और अगर कहीं आप सफ़र में जा रहे हैं तो आप इन मठरियों को बनाकर ले जाइए, ये ज़्यादा दिन तक ख़राब नहीं होंगी। आप इन्हें बच्चों के लंच बॉक्स के लिए भी रख सकते हैं। तो दोस्तों, आप इन्हें कब ट्राई करने वाले हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, आपको ये mathri कैसी लगी मुझे बताना मत भूलिएगा। अगर पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.